अक्सर रनवे पर आपने फ्लाइट्स को लांड करते हैं, टेक और अफ करते देखा होगा। लेकिन पिछली दो दिन से मीडिया पर रनवे का एक ऐसा वीडियो वाइरल हो रहा है, जिसे देखकर लोग तरह-तरह की बाते कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि क्या ये पिकनिक स्पोर्ट है तो कोई पूछ रहा है कि क्या किसी पार्क का नजारा है हाला कि पीछे खड़ा इंडिगो का एक प्लेन ये साफ जाहिर कर रहा है कि कोई पार्क ये पिकनिक स्पोर्ट नहीं है ये एक runway है, मामला सिफ runway पर खाना खाने या बैठने का नहीं है, ये मामला है सेकडों लोगों की जान को लेकर लापरवाही का, इस मामले में अब बड़ी कारवाई हुई है, ये कारवाई हुई है मुंबई एरपोर्ट और Indigo पर, DGCA यानि Directorate General of Civil Aviation ने मुंबई एरपोर्ट पर 30 लाग का जुन्माना लगाया है, वज़ा वही वाइरल वीडियो है, इसमें Indigo के कुछ यात्री runway पर बैठ कर खाना खाते दिख रहे हैं, और कुछ ही मीटर दूरी पर फ्लाइट भी खड़ी है, दरसल कोरा जादा होने के चलते हैं, फ्लाइट को डिले कर दिया गया, उसी घटना की वज़े से 60 लाग का जुर्माना लगाया है, BCAS ने एरपोर्ट के साथ साथ इस बड़ी लापरवाही के लिए Indigo पर भी 1 करोर 20 लाग रोपे का जुर्माना लगाया, इस घटना के बाद Indigo को कारण बताओ नोटस भी जारी किया गया, जिस पर Indigo का जबाब भ ही आया, उन्होंने का, हमें 14 जंदरी 2024 को गोवा से दिल्ली जाने वाली Indigo फ्लाइट 6E2195 में हुई घटना के बारे में पता चला, लो विजबिलिटी के कारण इस फ्लाइट को दिल्ली में डाइवोर्ट कर दिया गया था, हम अपने ग्राहकों से माफी मांगते हैं, साथ घटना की जाच कर रहे हैं, हम आविशक कदम उठाएंगे, जिससे भविश में इस तरह की कोई घटना ना हो, कुल मिलाकर, Indigo पर 1 करोड 20 लाग रोपे का, और मुंबई एरपोर्ट पर 90 लाग रोपे का जुर्माना लगा है, Indigo और मुंबई एरपोर्ट के अलावा, DGCNA स्पाइस जेट और एर इंडिया पर भी 30-30 लाग का जुर्माना लगाया है, इसका कारण भी मैनेजमेंट में लापरवाही बताई गई, दरसल इन फ्लाइट्स में C-8T-3 प्रशिक्षित पाइलेट मौजूद नहीं थे, जो लो विजिबिलिटी में भी प्लेन उड़ा सक जाने वाले फ्लाइट में मौजूद था, इससे बहले सोल जन्वरी को स्पाइस जेट से भी एक ऐसा ही मामला वायरल हुआ था, इसमें पैसेंजर फ्लाइट की टॉइलेट में फस गया और मतलब लॉक हो गया, और लॉक में गड़बड़ी होने की वज़े से वो यातरी अ अपनी पूरी कोशिश की, हाला कि हम नहीं खोल सके, घबराये नहीं, हम कुछ ही मिंटो में लांडिंग कर रहे हैं, इसलिए करिपया कमोट का धक्तन खोले और उस पर बैठें और खुद को सुरक्षत रखें, जैसे ही मुख्य दरवाजा खोलेगा, इंजीनियर आएगा, फ्लाइट में इस तरह की लापरवाही और घटनाओं के बाद लगतार सोशल मेडिया पर लोगों का गुस्सा देख रहा है, फ्लाइट के जिले होने और इस तरह की लापरवाही होने पर आप क्या राय रखते हैं, हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा, और इस क अनकारी जुटाई थी मेरी साथी विभावरी नी, मेरा नाम सूनल है, देश और दुनिया की तमाम खब्यों के लिए दी लेले टॉप देखते रहे हैं, शुक्रिया